नमस्कार दोस्तों, practice wallah यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, इस प्रकार के सवाल आपके एग्जाम में देखने को मिला होगा। इस प्रकार के सवाल को कैसे बनाते हैं, चलिए आज का वीडियो में देखते हैं। क्वेश्चन एक नंबर कह रहा है कि बिमल किसी परीक्षा में छियालीस परसेंट अंक प्राप्त करता है, फिर परीक्षा में दस अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। यदि वह बावन परसेंट अंक प्राप्त करता है तो वह उसे न्यूनतम योग्यता अंकों से आठ अंक अधिक प्राप्त होते हैं। तो परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक कितने थे, ये आपको बताना है। न्यूनतम अंक कितने थे, ये आपको बताना है। इस प्रकार के सवाल को बनाने के लिए किसी परीक्षा में छियालीस परसेंट अंक प्राप्त करता है तो वह दस अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। तो दस अंक हम उसको दे करके उत्तीर्ण करवा देंगे। तो छियालीस परसेंट अंक प्राप्त करता है तो दस अंक से अनुत्तीर्ण हो जाता है, तो उसे हम दस अंक दे करके उत्तीर्ण करवा देते हैं। ओके, उसके बाद कह रहा है कि अगर वह बावन परसेंट अंक प्राप्त करता है तो जो न्यूनतम योग्यता है उससे वह दस अंक सॉरी आठ अंक अधिक प्राप्त करता है। तो आठ अंक अधिक प्राप्त करता है तो आठ अंक उसमें से काट लेंगे। इधर देखेंगे डिफरेंट कितना हुआ, तो एक प्लस में है और एक माइनस में, तो इसका डिफरेंट प्लस में हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। और इधर डिफरेंट कितना है तो छियालीस से बावन हो गया, छः का डिफरेंट है। तो पहले हम पूर्णांक निकालें, कितना टोटल कितने नंबर का एग्जाम हुआ था, तो उस निकालने के लिए अठारह बटा छः गुने के सौ कर देंगे, ठीक है। तो छः तिरका अठारह हो जाएगा, यानी कि पूर्णांक टोटल एग्जाम जो है आपको तीन सौ के हुआ था। फिर क्वेश्चन कह रहा है कि परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक कितने थे, ये आपको बताना है। तो न्यूनतम अंक निकालने के लिए तीन सौ जो पूर्णांक है उसमें से छियालीस परसेंट अगर वह अंक प्राप्त करता है तो वह दस अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। तो दस अंक हम दे देंगे तो यही मेरा न्यूनतम पूर्णांक निकल कर आ जाएगा। कटाएंगे तीन से जी डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा। उसके बाद आपको ये कट जाएगा कितने मर्त में, अब तो कटेगा नहीं तो गुना कर देते हैं। छः तिरका के अठारह के आठ हाथ में एक, चार तिहाई बारह और एक तेरह हो जाएगा, प्लस दस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा एक सौ अड़तालीस हो जाएगा। तो परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक जो है आपको एक सौ अड़तालीस है, तो एक सौ अड़तालीस ऑप्शन ए में है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यह सवाल आपको N T P C stage two में दो हज़ार बाईस में पूछा हुआ यह सवाल है। दोस्तों चलिए इसी प्रकार के एक दो और सवाल देख लेते हैं ताकि आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए। नेक्स्ट सवाल दो नंबर कह रहा है कि एक अभ्यर्थी 20% अंक प्राप्त कर 35 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, जबकि दूसरा अभ्यर्थी 50% अंक प्राप्त करता है जो उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंकों से 32 अंक अधिक हैं। तो परीक्षा पूर्णांक क्या है, परीक्षा का पूर्णांक इसमें बताना है, इसमें न्यूनतम नहीं बताना है, परीक्षा का पूर्णांक बताना है। चलिए इस प्रकार के सवाल को बनाने के लिए सबसे पहले हम 20% अंक वह प्राप्त किया, कितने, तो 20% अंक वह प्राप्त किया तो वह 35 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, तो 35 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया तो उसको उत्तीर्ण करवा देंगे 35 अंक दे करके, ठीक है। जबकि दूसरा अभ्यर्थी 50% अंक प्राप्त किया तो वह प्राप्त करता है तो उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंकों से 32 अंक अधिक प्राप्त कर लेता है, तो 32 अंक इसमें से हम काट देंगे, ठीक है। अब इधर का डिफरेंट देखेंगे, एक प्लस में एक माइनस में तो जुट जाएगा, पाँच या दो सात हो जाएगा और तीन और तीन छः हो जाएगा, सड़सठ हो जाएगा। और इधर डिफरेंट कितना हो जाएगा, इधर डिफरेंट हो जाएगा आपको तीस हो जाएगा। तो इसमें क्या निकालना है, इसमें पूर्ण परीक्षा का पूर्णांक निकालना है। तो पूर्णांक निकालने के लिए सड़सठ बाटा तीस गुने के सौ कर देंगे, कटाने के बाद जो निकलेगा वही मेरा पूर्णांक हो जाएगा। तो एक जीरो से एक जीरो चला गया तो कितना होगा छः सौ सत्तर। अब तो दिख रहा है कि कट नहीं रहा है तो छः सौ माने छः सौ, छः सौ सत्तर हो जाएगा, सड़सठ आ गुने दस छः सौ सत्तर हो जाएगा, आ बाटा के तीन, तो छः सौ सत्तर बाटा तीन ही ऑप्शन में है, ऑप्शन बी में, तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यह सवाल आपको group d 2018 में पूछा हुआ यह सवाल है। ओके, चलिए एक और सवाल देख लेते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि अब इस प्रकार के सवाल आएगा तो आपसे नहीं छूटेगा। चलिए दोस्तों एक और सवाल हम लोग देख लेते हैं। तीन नंबर सवाल कह रहा है कि राम को एक परीक्षा में 40% अंक प्राप्त हुआ और वह 20 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। आदित्य को 45% अंक प्राप्त हुए और वह उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक अंकों से 30 अंक अधिक हैं, माने जो न्यूनतम उत्तीर्ण होने के लिए अंक है उससे 30 अंक अधिक हैं। तो उत्तीर्ण होने के लिए कितने प्रतिशत अंकों की आवश्यकता है, उत्तीर्ण होने के लिए कितने प्रतिशत अंकों की आवश्यकता है इसमें बताना है। वह 40% अंक प्राप्त करता है तो वह क्या होता है, 20 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, तो 20 अंक उसको दे करके हम उत्तीर्ण करवा देंगे, ठीक है। फिर आदित्य को 45% अंक प्राप्त होता है और वह न्यूनतम पूर्णांक जो न्यूनतम प्राप्तांक है उससे वह 30 अंक अधिक प्राप्त करता है, तो 30 अंक उसमें से हम काट देंगे। अब इधर डिफरेंट देखेंगे तो एक प्लस में एक माइनस में तो डिफरेंट जुट जाएगा, तो प्लस हो जाएगा, 50 हो जाएगा, 30 और 20 कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। इधर डिफरेंट कितना हुआ, तो इधर डिफरेंट 5 का हुआ, 40 से 45 5 का डिफरेंट हुआ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम पूर्णांक निकालेंगे कितना नंबर के एग्जाम हुआ था, तो 50 बटा के पाँच गुने सौ हो जाएगा। तो कितने मत में ये कट जाएगा, दस मत में, यानी कि एक हज़ार नंबर का पूर्णांक का वह एग्ज़ाम हुआ था। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उत्तीर्ण होने के लिए अब उसे कितने प्रतिशत अंक चाहिए। उत्तीर्ण होने के लिए देखते हैं कितने प्रतिशत अंक चाहिए। तो उत्तीर्ण होने के लिए एक हज़ार में उसको अगर वह चालीस परसेंट अंक प्राप्त करता है तो वह कितने नंबर से फेल कर जाता है, बीस अंकों से अनुत्तीर्ण कर जाता है। बीस अंक उसको बीस अंक हम दे देंगे। ये जो निकलेगा मेरा न्यूनतम अंक निकलेगा, यानी कि इतना न्यूनतम अंक लाना ही लाना है उत्तीर्ण करने के लिए। तो कटाते हैं, ये एक दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, अब तो कटेगा नहीं तो इधर गुना कर देंगे, कितना हो जाएगा, चालीस गुना दस चार सौ हो जाएगा, अब प्लस के बीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा तो चार सौ बीस हो जाएगा। ये न्यूनतम अंक है, इतना आप लाएंगे तब न्यूनतम अंक है, इतना जब लाएंगे तब आप पास करेंगे। तो इसमें क्या क्वेश्चन कर रहा है कि उत्तीर्ण होने के लिए कितने प्रतिशत अंकों की आवश्यकता, प्रतिशत में आपको बताना है। तो ठीक है, चार सौ बीस हम न्यूनतम अंक है, चार सौ बीस न्यूनतम अंक है, तो चार सौ बीस हो जाएगा, चार सौ बीस गुने यानी कि न्यूनतम प्रतिशत निकालने के लिए प्रतिशत गुने सौ, आप बाटा के क्या होता है क्रयमूल होता है। तो क्रयमूल इसमें क्रयमूल की तो बात है नहीं, इसमें कितना का एग्जाम हुआ तो एक हज़ार का एग्जाम हुआ, तो कितना न्यूनतम आएगा चार सौ बीस गुने सौ बाटा के एक हज़ार कर देंगे। अब कटाएंगे, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यानी कि उसे न्यूनतम प्रतिशत में बयालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना होगा, और अंक में करेगा तो चार सौ बीस अंक प्राप्त करना होगा उसे न्यूनतम पास करने के लिए। उसे न्यूनतम पास करने के लिए अगर अंक में कहेगा तो चार सौ बीस अंक प्राप्त करना होगा, और अगर उसे प्रतिशत में पूछता है तो बयालीस प्रतिशत अंक न्यूनतम पास करने के लिए उसे लाना होगा। तो बयालीस प्रतिशत ऑप्शन बी में है, तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यह सवाल आपको दो हज़ार अठारह में पूछा हुआ यह सवाल है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रकार के सवाल अब आपके एग्जाम में आएगा तो आपसे नहीं छूटेगा, हंड्रेड परसेंट आपसे बनेगा। ओके, मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों एंड बाय।